Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं दोस्तों आप लोगों के सामने फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूं। आज मैं बताऊंगा आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से कि Reasoning का एक नया चैप्टर Dictionary Logical Order, शब्दकोश के क्रम। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और कोई भी एग्जामिनेशन हो उसमें एक ना एक क्वेश्चन होता ही होता है। एसएससी तो पूछती ही पूछती है। तो आइए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। इसमें कन्फ्यूज़न भी होता है हल्का दोस्तों, तो इसीलिए अच्छे से देखें ताकि आपको एग्ज़ाम में प्रॉब्लम ना हो बनाने में और देखते के साथ आप आंसर करके आएँ। तो आइए हम पहला क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आप देख सकते हैं अंग्रेजी शब्दकोश में तीसरे स्थान पर कौन सा विकल्प आएगा। तीसरे स्थान पर, ये देख रहे हैं दोस्तों, बोल रहा है तीसरे स्थान पर। तो हमें क्या देखना है दोस्तों, देखिए A B C D option दिया हुआ है, इसमें हमें तीसरे स्थान पर, जो तीसरा स्थान पे होगा वो लाना है दोस्तों हमें, ठीक है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हम आते हैं, देखिए पहला बता रहा है आपको कि M O N A R C H Y, M O N A S T I C, M O N E T A R Y, M O N E Y E D. तो देखिए इसमें देखना हमें वो है कि जो सबसे पहला हो जाए, जैसे एम एम तो सब में है तो हटाइए, स्किप कीजिए, ओ सब में है, एन सब में है, तो M O N, M O N, M O N और एम ओ एन सब में है, तो हमें इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं ले सकते। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, एन के बाद देखना है, तो एन के बाद इसमें ए है, इसमें भी ए है, इसमें ई है और इसमें ई है, तो डेफिनेटली है कि ए वाला पहले आएगा। तो अब ये दोनों में से कोई भी पहले या कोई भी दूसरा हो सकता है, क्योंकि पहला हमारा क्या होगा ए, ए देखिए ए के बाद क्या है आर, और यहाँ क्या है ए के बाद एस, तो पहला क्या होता है ए के पहले, मतलब आर पहले आएगा या एस, तो ये आएगा, तो इसका मतलब ये एक नंबर में हो गया, ये दो नंबर में हो गया। लेकिन हमें पूछ क्या रहा है दोस्तों, तीसरा, तो तीसरा क्या है हमें M O N E T है, यहाँ M O N E Y है, तो एम ओ एन ई इसमें भी है, एम ओ एन ई इसमें भी है, तो टी यहाँ है और यहाँ वाई है, तो टी पहले आता है या वाई, तो टी, तो डेफिनेटली है कि ये तीन होगा और ये चार नंबर पे होगा। ओके फ्रेंड्स, तो हमारा मांग क्या है तीसरा स्थान पे, तो हमारा आंसर क्या होगा सी। ओके फ्रेंड्स, लेकिन ये सीरियल क्रम में दे ऐसा कोई जरूरी नहीं है, ये, ये ऑप्शन सीरियल में था, एक दो तीन चार करके था, और ऑप्शन भी सी तीसरा पूछ रहा है, सी ही मिल गया, तो ये जरूरी नहीं कि हमेशा ऐसा ही हो। ओके फ्रेंड्स, कोई भी आंसर हो सकता है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं दोस्तों। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है शब्दकोश में चौथे स्थान पर, अब क्या बोल रहा है दोस्तों, चौथे स्थान पर कौन आएगा। तो देखिए क्या है, P A R A, P A R A, P A R A सभी में है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दूसरा लेंगे, क्या एल लेंगे, एल के बाद वाई, एल के बाद वाई, एल के बाद वाई, एल के बाद एल। तो एल के बाद जब एल ही हो गया, इसका मतलब क्या पहला नंबर पे ये हो गया। अब हम इसे एक नंबर पे ऑलरेडी ये हो चुका है, तो अब इसे हम बिल्कुल भी नहीं छुएंगे, छोड़ देंगे इसे। अब ए बी और सी में ही आंसर मिलाएंगे जो चौथे नंबर पे होगा। तो इसमें क्या है, एल के बाद वाई, एल के बाद वाई, एल के बाद वाई, तो सब में है। तो नेक्स्ट देखेंगे, इसमें है एस, इसमें है टी और इसमें है एस। तो पहले कौन आएगा, तो टी वाला, तो डेफिनेटली है, नहीं सॉरी, पहले आएगा एस वाला, एस के बाद टी होता है, तो यही होगा। तो इसके बाद क्या है, एस, एस दोनों में है, तो एस के बाद इसमें आई है, इसमें ई है, तो पहले कौन सा आता है, ई, तो ये हो गया दूसरा, और एस के बाद आई, ये हो गया तीसरा, तो हमारा चौथा कौन हो गया दोस्तों, बी, ये हो गया चौथा। ठीक है दोस्तों, मान कौन रहा हमारा चौथा स्थान पे, तो आंसर मेरा होगा बी। ओके फ्रेंड्स, तो यही देखना हमें डिक्शनरी के आधार पे जाना है। पहले ए आता है तो ए लेंगे, बी आता है तो बी लेंगे, ऐसे लेना है दोस्तों। अब देखिए यहाँ क्वेश्चन थोड़ा चेंज है। क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। हमें क्या करना है दोस्तों, क्रम के अनुसार, बस Dictionary Logical Order इसी को कहते हैं दोस्तों। तो हमें डिक्शनरी के अनुसार जाना है। तो देखिए C O N, C O N, C O N, C O N, C O N सब में है दोस्तों। और इसके बाद फिर सी ओ एन के बाद सी इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें, इसमें भी है, तो बस चार है दोस्तों। C O N, C O N C, C O N C, C O N C, C O N C, C O N C सब में, तो बिल्कुल भी इसे नहीं छुएंगे। अब हम सी ओ एन सी के बाद देखेंगे क्या है इसमें, ई, इसमें ई, इसमें आई, इसमें ई, इसमें ई। तो सबसे पहले कौन आएगा दोस्तों, ई। आई से तो पहले ई आएगा, तो हम तीन नंबर अभी बिल्कुल भी नहीं लेंगे। बात किसका करेंगे, ई वाला का। लेकिन जब क्रम का बात हो, इसमें भी ई है पहला में, दूसरा में ई है, तीसरा में ई नहीं है, चौथा में ई है, पांचवा में ई है, तो डेफिनेटली है कि कोई ना कोई फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर आएगा। लेकिन आई वाला क्या दोस्तों, सबसे आखिरी आएगा। तो सबसे आखिरी जब आएगा आई वाला, तो डेफिनेटली है कि आखिरी हम यहां मिला सकते हैं एक, एक, तीन और एक। तो तीन वाला आखिरी है, तो इसका मतलब आंसर मेरा क्या हो जाएगा यहां से सी। इसे बोलते हैं हम दोस्तों सबसे आसान तरीका एग्जामिनेशन में बनाने का। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए सब में एक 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 था, लेकिन इसमें तीन है और हमारा आखिरी होगा भी कौन, तीन, क्योंकि सी के बाद क्या है, आई है इसमें, बाकी सी के बाद ई था, ई था, ई था, ई था। तो हम बेहिचक ये बना के चले जाएंगे, हमारा आंसर सही होगा। लेकिन फिर भी हम इसको पूरा करते हैं। आपको देखिए सी के बाद ई है, इसमें ई है, तो आई वाला को अब नहीं छुएंगे क्योंकि ये सबसे आखिरी हो गया। तो ई के बाद यहाँ एस है, ई के बाद पी है, ई के बाद आई है, ई के बाद आर है। तो सबसे पहले कौन आएगा डिक्शनरी के अनुसार, तो ई के बाद आई, आई आएगा ना दोस्तों। तो देखिए चार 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 सब में है, तो ये हो गया हमारा एक, ऐसे भी टेंशन खत्म। उसके बाद ई के बाद क्या था यहाँ एस और एस, ई के बाद पी, ठीक है दोस्तों, ये खत्म ही है, तीन नंबर तो लेना ही नहीं है क्योंकि आखिरी हो गया। ई के बाद आई ले ही लिए, ई के बाद आर, अब आर आएगा, पी आएगा या एस आएगा, तो डेफिनेटली दोस्तों कि ई के बाद पी आएगा, तो दो, दो नंबर पे ये हो गया, ठीक है। अब ये तीन को छोड़ ही देंगे, ये तो हो गया मेरा आखिरी, आखिरी का मतलब है ये पांचवा नंबर पे, ठीक है दोस्तों, ये हो गया। अब हमें यही दोनों में मिलाना है, एक नंबर और पांच नंबर में, तो ई के बाद आर है और यहाँ ई के बाद एस है, तो ई के बाद आर वाला होगा हमारा चौथा।
सॉरी तीसरा होगा ये दोस्तों, और ये होगा चौथा। ठीक है दोस्तों, ये तीसरा होगा। तो हमारा डेफिनेटली है दोस्तों, अब मिला सकते हैं आप। एक नंबर पे चार वाला आएगा तो चार चार सब में है, दूसरा नंबर पे दो वाला आएगा तो दूसरा नंबर पे दो, देखिए ऑलरेडी आंसर तो निकल ही चुका है, तो यही होगा आंसर हमारा। ओके फ्रेंड्स, मिला लीजिए आप दो वाला। उसके बाद तीसरा नंबर पे पांच है तो देखिए ये रहा तीन नंबर पे पांच आ गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। क्रम के अनुसार चलाना है तो E U P, E U P, E U P, E U G, E U P. तो देखिए दोस्तों सब में E U P, E U P है, ई यू पी है, ई यू पी है, ई यू पी है, लेकिन इसमें क्या है ई यू जी, इसका मतलब क्या पहला नंबर पे ये होगा। क्यों? क्योंकि पी से पहले आता है हमारा जी, और E U, E U, E U तो सब में है। तो यहां से आंसर देखेंगे चार वाला, यहाँ है ना चार, तो ये देखेंगे हमारा पहला होगा, इसमें है चार पहला, इसमें नहीं है, तो ये आंसर बिल्कुल भी नहीं हो सकता। इसमें है चार, ये आंसर नहीं हो सकता। अब यही दोनों में है चार। अब हम ए और सी का ही बात करेंगे। तो अब देखिए ऐसा नहीं कि अब यहाँ वाई है लास्ट से नहीं मिलाइएगा, वाई वाई एस एस वाई ऐसे नहीं मिला सकते दोस्तों, हम आगे से ही चलना होता है हमें। ठीक है, अब देखिए तीन डिजिट का तो खत्म हो गया ई यू पी से। अब हम ई यू पी के बाद क्या है एच, यहाँ क्या है ई, यहाँ तो एच है पहला में, दूसरा में ई है, तीसरा में क्या है एच है, चौथा का बात अब नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम इसे ले चुके हैं। और पांचवा में क्या है यू पी के बाद एच है। तो अब देखिए पी के बाद एच पहले आता है या ई आता है, तो डेफिनेटली के ई आएगा, तो इसका मतलब दो नंबर पे ये हो जाएगा। तो चार और दो यही होगा हमारा। तो चार और दो किसमें दिया हुआ है, इसमें चार और तीन है एक ए में, ये गलत होगा। चार और दो इसमें दिया, मतलब आंसर मेरा यही होगा तीन नंबर। ओके फ्रेंड्स, तीन नंबर हमारा आंसर होगा जो कि बिल्कुल सही होगा। यही तरीका है दोस्तों। इसके बाद अगर और मिलाना है तो हम क्या करेंगे, एच के बाद का देखेंगे। अब एच के बाद क्या है, आर है, ये तो ले लिए, अब इसे भी हम बिल्कुल भी नहीं छुएंगे। एच के बाद यहाँ ओ है, एच के बाद ओ है, तो ओ आएगा या आर आएगा, तो डेफिनेटली ओ आएगा, आर नहीं। तो अब हम बात करेंगे तीन और पांच में। ओ के बाद क्या है एन, ओ के बाद एन, तो ठीक है दोनों। उसके बाद एन के बाद टी है या एन के बाद वाई है, तो वाई पहले या टी पहले, तो डेफिनेटली है टी पहले, तो ये हो जाएगा मेरा तीसरा। ओके फ्रेंड्स, और ये हो जाएगा मेरा चौथा। ठीक है फ्रेंड्स, और ये हो जाएगा मेरा पांचवा, क्योंकि ये लक्ष्य आखिरी है, क्योंकि यहाँ पी के बाद आर था और यहाँ पी के बाद क्या है दोस्तों, पांच, एक दो तीन चार, पांचवा में आर है, यहाँ पांचवा में क्या था दोस्तों, पी था। ओके फ्रेंड्स, उसी तरह हम मैच करेंगे। अब देखिए एक में आ गया चार, ठीक है, दो में आ गया आपका दो, ठीक है, तीसरा में तीन, ठीक है, अब उसके बाद चौथा में पाँच, ठीक है, यहाँ देखिए चौथा में पाँच आ गया, पांचवा में एक, एक नंबर। तो हमारा आंसर बिल्कुल सही है, पहले ही निकल चुका था। मैं आपको और क्लियर कर देना चाह रहा हूं दोस्तों, ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और इसे जल्दी बनाएंगे। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। तो F A N, F A N, F A N, F A S है इसमें, एफ ए वी है इसमें। अब देखिए तो सबसे पहले क्या आएगा, एफ एफ तो मिल गया सब में, ए ए ए सब में मिल गया, सोचना ही नहीं है। अब क्या है, एन है, एन है, एस है, वी है, तो कौन पहले आएगा, एन वाला पहले आएगा। एन के बाद टी है और यहाँ एन के बाद ए है। अभी दोनों तो सोचना ही नहीं है हमें, ठीक है दोस्तों, क्योंकि अभी क्या है, हमें ये दोनों में बात करना है। क्यों? क्योंकि एन ए एन का बात करेंगे, इसमें तीसरा नंबर में एस है और चौथा नंबर में वी है, तो एफ ए एन वाला हम बात करेंगे तो हमारा पहला हो जाएगा ये दो नंबर। क्यों? क्योंकि एन के बाद क्या है, ए है और यहाँ एन के बाद टी था। अब बात करेंगे ये हो जाएगा तो दो, क्योंकि एफ ए एन पहले आएगा। अब एस वाला पहले आएगा या वी वाला, तो डेफिनेटली एस वाला पहले आएगा, तो तीन और ये चार, तो बस हमारा आंसर होगा। तो एक में क्या है, दो, तो दो किसमें, दोनों में, तो ये और ये आंसर कट हो गया। अब दो वाला यही है, अब दोनों में से कोई एक होगा। दो के बाद क्या है दोस्तों, दूसरा देखना है तो दूसरा में एक है, तो यहाँ दो के बाद एक इसमें है, तो हमारा आंसर हो जाएगा बी। ओके फ्रेंड्स, तो ये डेफिनेटली आंसर सही है, आप मैच कर लीजिए अच्छे से। ठीक है दोस्तों, अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। अब क्या हो रहा है दोस्तों, देखिए R E C, R E M, R E P, R E P, R E P, तो सबसे पहले आर ई सी होगा तो डेफिनेटली एक होगा, क्योंकि आर ई आर ई तो सब में है। तीसरा में क्या है, सी, तो सी ही पहले आएगा डिक्शनरी के अनुसार, उसके बाद एम पी जो भी हो, उसके बाद एम वाला आएगा तो एम। ठीक है दोस्तों, R E C R E M पहले आ गया। अब आर ई पी यहाँ है, आर ई पी यहाँ है, आर ई पी यहाँ है, अब तीनों में से कौन सा आएगा? अब हम ये दोनों का बात नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी ये दोनों एक और दो नंबर पे आ चुका है। अब चाहे इसके बाद ए बी सी कुछ भी दिया हो हम नहीं देखेंगे। ठीक है दोस्तों, अब R E P P P है तो पी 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 तो मिल गया तीनों, तो तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब हम इससे आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तो पी के बाद क्या है, ओ, पी के बाद क्या है, ई, पी के बाद ई। अब ओ का बात नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ अब दो में से ई आ गया, तो ई के बाद क्या है, ए, ई के बाद क्या है, ए। अब दोनों में ई के बाद ए है तो ई के बाद टी और एल, तो ई के बाद टी और एल में से पहले कौन आएगा, एल वाला, तो हम क्या करेंगे, तीन नंबर। ओके फ्रेंड्स, ये हो गया। और पी, अब इसके बाद ये हो जाएगा चार नंबर। आप बोलेगा कैसे, क्योंकि टी तो बहुत लास्ट में, तो देखिए यहाँ पी के बाद ई था, पी के बाद ई था और पी के बाद ओ है, तो ओ बाद में आएगा सबसे लास्ट में, तो ई वाला पहले मैच करेंगे हम। तो ई में एल यहाँ आ गया तो इसलिए तीसरा हो गया, टी यहाँ आ गया तो इसलिए चौथा हो गया, क्यों? क्योंकि ए ए दोनों में सेम था। अब हमारा डेफिनेटली कि ये पांचवा नंबर पे खड़ा हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, एक पे आ गया एक, तो ठीक है, बाकी ये और ये खत्म, क्योंकि एक दो में दिया हुआ है, दो में आ गया दो, तो यहाँ तीन है, इसका मतलब ये खत्म, हमारा आंसर होगा डी। ओके फ्रेंड्स, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। तीसरा नंबर पे देखिए पांच है, तो यहाँ तीसरा नंबर पे पांच है, चौथा नंबर पे चार है तो चौथा नंबर पे चार है, पांचवा नंबर पे तीन है तो पांचवा नंबर पे तीन है। ओके फ्रेंड्स, हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्लियर करवा सकते हैं मेरे से, या फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर से समझा दूंगा। निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। अब देखिए O B O B O B O B सब में है दोस्तों, तो हमें बिल्कुल भी नहीं सोचना है इसमें कि कौन सा आएगा नहीं आएगा। अब हम आगे बढ़ेंगे, ओ बी छोड़िए, अब अब आइए बी के बाद क्या है एस, यहां बी के बाद जे जे एल एल, तो कौन सा आएगा? तो डेफिनेटली कि जे पहले आता है उसके बाद एल आएगा, तो यही दोनों में हम बात करेंगे। क्यों? क्योंकि इसी दोनों में जे है। ठीक है दोस्तों, तो जे के बाद क्या है E, E C E C T T I I सब मैच कर रहा है, तो हम बिल्कुल भी उसको स्किप करते जाएंगे, जहां तक मैच करता जाए वहां तक हम क्या करेंगे, स्किप करते जाएंगे। अब क्या करना है हमें, मिल कहां तक गया, आई तक। अब हम क्या करेंगे, यहाँ वी है यहाँ ओ है, तो वी या ओ में कौन सा पहले आता है दोस्तों, ओ। तो डेफिनेटली कि मेरा ये हो गया एक नंबर और ये हो गया अब दो नंबर। क्यों? अब बोलेगा कि ओ से पहले भी तो बहुत चीजें आ सकता है, जैसे आई, हमें नहीं देखना है, हमें देखना है कि कौन सीरियल नंबर के हिसाब से चलता जा रहा है डिक्शनरी के अनुसार। तो सबसे पहले यहाँ जे आ गया, यहाँ जे आ गया, तो इसी दोनों का ही बात करेंगे। अब ये दोनों को जब तक ना ले लें तब तक हम तीसरा में नहीं घुसेंगे। इन दोनों में लेने के बाद हमें ये और ये दो पे पड़ा। अब हम आएंगे ओ बी के बाद यहाँ क्या था एस, यहाँ क्या था एल, यहाँ क्या था एल, तो डेफिनेटली है कि एल पहले आता है, तो ये आखिरी हो जाएगा, क्योंकि सब में तो एल एल जे जे था, एक दो हो गया। अब इसी में तीन और चार होगा, तो ये आखिरी एक वाला होगा आखिरी, तो ये खत्म, ये खत्म। क्यों? क्योंकि आखिरी क्या है, चार और चार है। अब एक वाला ही आखिरी होगा, तो ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है आंसर। ओके फ्रेंड्स, लेकिन अब यहां से भी मिला सकते हैं, तो तीसरा नंबर एक और दूसरा नंबर दो, तो तीन दो, तो तीन दो इसमें भी है और तीन दो इसमें भी। अब हमें आगे बढ़ना ही होगा, तो O B L I G, O B L I V और यहाँ है जी, तो पहले जी या पहले वी, तो पहले जी, तो इसलिए हो गया मेरा ये तीसरा, और ये हो गया मेरा चौथा, और ये हो गया मेरा डेफिनेटली पांचवा, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी पहले से ही एस था बीच में घुसा हुआ। तो हमारा क्या हो जाएगा, अब देखिए तीसरा नंबर पे हो जाएगा चार, तो हमारा ये है तीसरा नंबर पे हो जाएगा चार, तो ये हमारा आंसर सही हो गया। मैच कर लीजिए आप, तीन दो चार पाँच एक, तो देखिए तीन एक नंबर पे आ गया, दो नंबर पे दो आ गया, और चार हो गया तीन नंबर पे, चार हो गया पांच नंबर पे। ठीक है दोस्तों, ये हो गया पांच, चौथा नंबर पे आ गया ना, ये रहा, और एक हो गया एक मेरा पांचवा पे। तो हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे दोस्तों। I hope कि आपको आसानी से समझ में आ रहा हो और एग्जाम में आप फटाफट बना सकें। मैं अच्छे से इसलिए समझा देता हूं कि आपको एग्जाम में प्रॉब्लम ना हो, और unless and until you practice you will not be able to get answer. तो जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना ज्यादा आपको आसान होगा आंसर लाने में।
निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। अब देखिए B R B R B R B O B U है, तो आर पहले या ओ पहले, तो डेफिनेटली है दोस्तों कि ओ पहले, तो हमारा एक नंबर पे आ गया। अब इसे हम नहीं छुएंगे बिल्कुल भी, ठीक है दोस्तों। तो चार चार सब में है। अब हम आते हैं आगे, अब आर पहले या यू पहले, तो आर वाला पहले, तो चाहे इसमें भी आर है, इसमें भी आर है, इसमें भी आर है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा पांचवा नंबर पे, क्योंकि अब यही तीनों में से कोई भी दो तीन चार होगा, क्यों, क्योंकि आर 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 तीनों में है, ठीक है दोस्तों। ये यू हो गया तो पांचवा डेफिनेटली है। तो यहाँ भी देखिए सब में चार से स्टार्ट है, सब में पांच से खत्म है, तो एक पांच। अब आते हैं हम आगे, आर के बाद यू है, ई है, ओ है, तो डेफिनेटली है कि ई पहले आता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो जाएगा हमारा दूसरा नंबर पे, क्यों, क्योंकि एक तो हमारा पहले हो चुका चार नंबर। अब ई यू और ओ, तो ओ पहले आता है तो इसका मतलब तीसरा, और यू बाद में आता है इसका मतलब ये चौथा, ठीक है दोस्तों। क्यों, यहाँ तो बी के बाद यू है इसलिए ऑलरेडी ये पांचवा नंबर पे था, तो हमारा क्या हो जाएगा चार, एक नंबर पे आ रहा तो चार सब में है, दूसरा नंबर पे दो आ रहा है तो दो दो इसमें है, तो इसका मतलब ये और ये आंसर खत्म, दो दो सब में है। तीसरा नंबर पे तीन है तो तीसरा नंबर पे तीन इसमें दिखा रहा है, तो हमारा आंसर होगा बी, ये भी आंसर गलत। ओके फ्रेंड्स, आई होप कि आपको पसंद आई हो वीडियो। अगर अच्छे से पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you friends.